नमस्कार मित्रों, जय माता दी। तो स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 10 मार्च बुधवार यानी गणेश जी देवता का वार कैसा रहेगा आप लोगों के लिए। आज के दिन आपको किन चीज़ों से बचना है, किन चीज़ों से सावधान रहना है, इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। साथ ही आज आपको क्या-क्या खुशखबरियां मिलेगी, आज आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आपका प्रेम संबंध कैसा रहेगा, आपका व्यापार, आपकी नौकरी के बारे में संपूर्ण जानकारी हम देने वाले हैं। तो मित्रों, यह वीडियो आपके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण होने वाली है, इसलिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक ध्यान से देखिएगा। जी हाँ मित्रों, वीडियो को हमेशा की तरह लाइक कर देना और लाइक करने के बाद कमेंट में लिख दीजिएगा जय श्री गणेश। श्री गणेश जी आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे। तो चलिए मित्रों, बिना समय गवाए बढ़ते हैं आपके राशिफल की ओर। योजना में अचानक बदलाव हो सकता है, इस वजह से नकारात्मकता बनी रह सकती है और नौकरी से संबंधित कुछ नकारात्मक बात का भी पता चलेगा। परिवार के लोगों के साथ वाद विवाद बढ़ सकते हैं और किस व्यक्ति पर आप अधिक निर्भरता दिखा रहे थे उस व्यक्ति के बर्ताव में अचानक से ही बदलाव देखने के कारण आपको रोष और मानसिक तकलीफ का सामना हो सकता है। जी हाँ मित्रों, काम से संबंधित बातों में अचानक से आपके मन के खिलाफ बदलाव आ सकता है और जो अपेक्षाएं आप पार्टनर से संबंधित रख रहे थे उन अपेक्षाओं को पार्टनर द्वारा पूरा ना होते देख आपको दुख हो सकता है और पेट में बढ़ती जलन नई शारीरिक बीमारियां पैदा कर सकती है। इसलिए सेहत पर बहुत अधिक ध्यान देने की आपको आवश्यकता है। आज आप मन लगाकर हर काम को पूरा करने की कोशिश करेंगे। आपका आत्मविश्वास फिर से एक बार जाग जाएगा, जिसकी वजह से कठिन बातों के बारे में भी सोच विचार करके आप उनको सुलझाने की कोशिश करेंगे। जी हाँ मित्रों, खास करके जब बात व्यक्तिगत हो और पैसों से संबंधित हो। व्यक्तिगत रिलेशनशिप में बदलाव लाने के लिए आपके द्वारा प्रयत्न बढ़ाए जा सकते हैं और काम से संबंधित तय टारगेट को पूरा करने के लिए आप प्रयत्न करेंगे और एकाग्र रहने की वजह से काम को पूरा कर पाना भी आपके लिए संभव हो सकता है। पार्टनर से संबंधित परेशानियों को समझने की कोशिश करनी होगी और गर्दन और कंधे से संबंधित तकलीफ आपको नुकसान पहुंचा सकती है। व्यक्तिगत बात पर भी जब पैसा खर्च करना हो तभी जागरूकता दिखाने की आवश्यकता होगी।
आपकी खर्चीले स्वभाव के कारण आप कर्ज बना रहे हैं। कुछ लोग आपकी आर्थिक परिस्थिति को खराब कर रहे हैं, ऐसे लोगों से सावधान रहें और व्यापार से संबंधित बातों पर ध्यान दें। लोगों द्वारा आपको विचलित करने के प्रयत्न किए जा सकते हैं और काम के साथ-साथ पार्टनर को भी वक्त दें। जी हाँ मित्रों, घुटनों और पीठ से संबंधित तकलीफ बढ़ सकती है और आज आपके ऊपर काम का बोझ बढ़ेगा। जो भी काम करे और जो भी बातें आपने खुद के लिए सोची थी वह आपकी अपेक्षा के अनुसार ना होने की वजह से मन में थोड़ी नाराजगी रह सकती है, लेकिन आप अपना हौसला खोने नहीं देंगे और मन में बड़ी इनसिक्योरिटी की वजह से आपके द्वारा किए जाने वाले प्रयत्न भी आज आप बढ़ा सकते हैं। जी हाँ मित्रों, काम से संबंधित बातों को अधिक ध्यान दिया जाएगा और लव लाइफ से जुड़ी किसी समस्या का समाधान आज आपको प्राप्त हो सकता है। पानी का सेवन योग्य मात्रा में करने की आवश्यकता होगी और फिलहाल वक्त आपके पक्ष में है। योजना बनाकर काम करते चलें और आपके अंदर बढ़ रहे आलस और नकारात्मक विचार आपकी क्षमता को कम कर सकते हैं, इसलिए नकारात्मक बातों से दूर रहने की जितनी कोशिश कर सकते हैं उतनी करिए। और पैसों से संबंधित अटके हुए काम आज फिर से शुरू हो सकते हैं। इन्वेस्टमेंट और इंश्योरेंस से संबंधित लोगों को अपना टारगेट पूरा करने के लिए प्रयत्न बढ़ाने होंगे और पार्टनर के प्रति वास्तविक रहकर अपेक्षाएं रखें। साथ ही मित्रों, किसी निर्णय में निर्णय ना ले पाना आपको बेचैन कर सकता है। काम के प्रति आपका उत्साह कम होने की वजह से मन में बेचैनी भी रहेगी और परिवार के लोगों के साथ मेलजोल बढ़ाने की कोशिश आपके द्वारा की जा सकती है। पुराने मित्रों से हो रही मुलाकात आपको आनंद देगी और करियर से संबंधित बातों को अधिक गंभीरता से देखने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता होगी। आपके अंदर बन रही नकारात्मकता आपके रिलेशनशिप पर भी असर दिखा रही है, इसलिए पहले व्यक्तिगत बातों को सुधारने की कोशिश करें और शरीर की खून में कमी नए रोग पैदा कर सकती है, इसलिए शरीर में खून की कमी बिल्कुल भी ना होने दें। मित्रों, नए काम की शुरुआत करते समय अनेक तकलीफों का सामना करना पड़ सकता है, लेकिन पुराने काम के बारे में आपको सही मार्ग प्राप्त होगा, जिसकी वजह से आप उन्नति देख पाएंगे। फिर भी मन चाहे काम हो पाना मुश्किल लग रहा है और परिवार के लोगों के सामने अपनी भावनाओं को योग्य तरीके से व्यक्त करने की आवश्यकता होगी। आपके अंदर बने नकारात्मक ऊर्जा का ठीक से उपयोग करके करियर के प्रति रखे लक्ष्य को पूरा करने की कोशिश करें और पार्टनर आपका उत्साह और प्रेरणा बढ़ाने की कोशिश करेंगे।
साथ ही मित्रों, जो भी काम आपने ठान लिया है उसे पूरा करने की कोशिश करें। आपके द्वारा की जा सकती कोशिश अवश्य कामयाब देगी, लेकिन मन में अनेक तरह के विचार आने के कारण आप अपनी अपेक्षा अनुसार काम नहीं कर पाएंगे। अपने अंदर सकारात्मकता का बनाने के लिए जो लोग आपका उत्साह बढ़ाते हैं और प्रेरणा देते हैं, उनके साथ अधिक वक्त बिताएं। काम से संबंधित नए अवसर की वजह से पुराने काम को नज़रअंदाज कर सकते हैं। लव लाइफ की प्रति घटी पुरानी घटनाओं को याद करके उदासीनता महसूस होगी। साथ ही मित्रों, अधिक गर्मी और मसालेदार खाना खाने की वजह से सेहत से संबंधित तकलीफ महसूस हो सकती है। आप अपने जीवन को देखने का नजरिया फिर से एक बार बदल सकते हैं। अपनी कठिनाइयों को दूर करने के लिए आप पूरी तरह से तैयार हैं, इसलिए अपनी क्षमताओं का अधिक से अधिक उपयोग करके आगे बढ़ने की कोशिश जारी रखें। और परिवार के किसी व्यक्ति द्वारा आपको मानसिक तरीके से कमजोर करने की कोशिश की जा सकती है। काम से संबंधित ट्रेनिंग मिलेगी, जिसकी वजह से नई जिम्मेदारी को पूरा कर पाना आपके लिए संभव हो सकता है। जी हाँ मित्रों, साथ ही लव लाइफ से संबंधित आपकी रुचि कम होगी। शारीरिक व्यायाम को अपने जीवन शैली का अंग बनाने की आवश्यकता होगी और करीबी व्यक्ति के व्यवहार की वजह से आपको फंसाए जाने की भावनाएं महसूस हो सकती है, लेकिन व्यक्ति के बर्ताव का कारण भी जानने की आवश्यकता होगी। परिवार के किसी व्यक्ति की सेहत में अचानक से बदलाव दिखेगा, जिसकी वजह से आपको चिंता हो सकती है। और काम की जगह किसी के द्वारा भी सहयोग प्राप्त ना होना आपके लिए तकलीफ का कारण होगा। साथ ही मित्रों, जो लोग रिलेशनशिप के खराब दौर से गुजर रहे हैं, फिलहाल आपको संयम रखने की आवश्यकता होगी। बच्चों को आपके मानसिक आधार की आवश्यकता होगी। परिवार के जो लोग आपसे उम्र में कम हैं, उनके साथ संवाद ठीक से बनाए रखें और परिवार के कुछ लोग आपको अपने प्राण प्रेरणा का स्थान समझते हैं, इसलिए अपने बर्ताव के लिए भी आपको जागरूक रहने की आवश्यकता होगी। काम से संबंधित बातों की वजह से परिवार समेत आपकी यात्रा हो सकती है। साथ ही मित्रों, जो लोग कुंवारे हैं उन्हें शादी के प्रस्ताव आ सकते हैं और जो विद्यार्थी इंजीनियरिंग की तैयारी कर रहे हैं उन्हें आज के दिन काफ़ी अच्छा और बढ़िया मार्गदर्शन अपने गुरुजनों का प्राप्त होगा। तो मित्रों, यह था हमारा आज का कन्या राशि के जातकों का राशिफल। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो मित्रों वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। मित्रों, वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा जय श्री गणेश। श्री गणेश आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा। वो पास में वह घंटी दबाकर भी हमसे अभी जुड़ जाइएगा।